भारत महाशक्ति बन रहा है, हम भीख मांग रहे हैं। Pakistan के मंत्री ने संसद में अपने देश की उड़ाई धज्जियां। चलिए आपको बताते हैं पूरी खबर। जी हाँ, खराब आर्थिक हालत और बढ़ते कर्ज से परेशान Pakistan में अब नेताओं के सुर भी बदलने लगे हैं। वहां के नेता सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इस हालत का जिम्मेदार कौन है। Pakistan के शीर्ष नेता और जमीयत उलेमा इस्लाम के अध्यक्ष मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि भारत महाशक्ति बनने की राह पर है, हम दिवालियापन से बचने के लिए भीख मांग रहे हैं। मौलाना ने कहा कि देश की दुर्दशा के लिए पर्दे के पीछे के फैसले लेने वाले अदृश्य ताकतें जिम्मेदार हैं, जिन्होंने जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों को कठपुतली बना दिया है। यही ताकतें दीवारों के पीछे से हमें नियंत्रित करती है। संसद सदस्यों ने सिद्धांतों को त्याग दिया है और वे लोकतंत्र को बचाने में जुटे हैं। हम दिवालिया होते जा रहे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? दरअसल आम चुनाव के बाद मौलाना फजलुर रहमान नेशनल असेंबली के पहले सत्र को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने इसी दौरान ये सभी बातें भी कही। रहमान ने पूछा कि कब तक हम समझौता करते रहेंगे, कब तक हम सांसद चुने जाने के लिए बाहरी ताकतों से मदद मांगते रहेंगे। उन्होंने 2018 और 2024 के चुनाव में धांधली की निंदा की। उन्होंने सवाल किया कि इस सदन में बैठते समय हमारी अंतरात्मा कैसे साफ हो सकती है, क्योंकि हारने वाले और जीतने वाले दोनों संतुष्ट नहीं हैं। मौलाना ने कहा कि हमने अपने देश को ठहराव का शिकार बना दिया है, ऐसे देश प्रगति नहीं कर सकते। Pakistan की बिगड़ी अर्थव्यवस्था को सुधारने में भारत अहम भूमिका निभा सकता है, ऐसा Pakistan के कुछ उद्योगपतियों का मानना है। पिछले हफ्ते Pakistan के स्टॉक मार्केट के दिग्गज और कारोबारी आरिफ हबीब ने इस पर कहा कि मैं चाहता हूं कि आप दोनों हाथ मिलाएं, अदियाला जेल में बंद एक व्यक्ति से भी संबंध ठीक करे ताकि वह चीजों को सुधारे। अदियाला जेल से उनका संदर्भ पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान से था। जब आरिफ हबीब ने भारत से हाथ मिलाने का आग्रह किया तो उनके पीछे खड़े एक व्यक्ति ने भी सहमति दी। आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और भी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।